बच्चों आज हम इस वीडियो में कुशान वंच के बारे में अध्यन करेंगे ठीक है ये अन्तिम वीडियो है इस पार्ट का और अन्तिम टॉपिक है कुशान वंच तो कुशानों के राजा कनिश्क है और उसके बारे में हम पढ़ेंगे इसमें से कुशन आयवा है तो आप थोड़ा सा ध्यान पूरवक इस वीडियो को देखें, ठीक है, सबसे पहले देखें, कुशानों को यूची या तोचेरियन कहा जाता था, यूची या तोचेरियन, कुशानों को क्या कहा जाता था, यूची या तोचेरियन भी कहा जाता था, कुशानों को, ठीक है, और कभीले ने भारत के कुछ भागों पर शाशन किया ठीक है ध्यान रहेगा यूची किसको कहा गया है कुशानों को तो चेरियन किसको कहा गया है कुशानों को तो यूची कभीला जो है वो पांच भागों में बट गया है आप ध्यान रखेंगे और एक कभीला जो है पांच में स से एक कबीला भारत के उपर शाष्यन कर रहा है तो आएए पड़ते हैं सबसे पहले कुशाणों की राजा कुझुल कड़ फीशस प्रथम क्या नाम है इसका कुझुल कड़ फीशस प्रथम up क The कुजुल कड़ फीसस प्रतम इसका समय देखे पंद्रवी इस्वी से 65 इस्वी तक का इसका समय है और यह जो है कुजुल कड़ फीसस प्रतम यह अपनी जाती के गौरव का संस्था पक्ता और इसने दक्षिन अफगानिस्तान काबुल कंधार पार्थिया पार्थिया इरान को कहते हैं ध्यान रखेंगे इसके एक भाग को अपने राज्य में मिला दिया ठीक है इसने अफगानिस्तान को जीत लिया काबुल को जीत लिया कंधार को जीत लिया इरान पार्थिया का नाम है उसको अपने राज्य में मिला ल यह हैं पल्लव चोल पांडे चेर ठीक है कदम परिवार और शक जाती है रही आपकी उसके बात योधे और यह आपके उत्तर पस्ठिम से आने वाले आपने पड़ा है मदेश्या से आने वाली शक जाते हैं जो है वो इसी रस्ते से आई थी और कुषानों का सामराज्य कनिश् श्मीर में है ठीक है साथ वहनों का एरिया ये है कलिंग आप देखी रहें तो इस प्रकार ये भारत का मांचित्र आपको समझ में आना चाहिए फिर आप आगे देखिए कुशान सामराजे आपने देख लिया है इसमें और साथ वहन है अब आप देखिए कड़ फीसस प्रतम के बाद आया है कड़ फीसस दित्ते का बेटा कड़ फीसस प्रतम का बेटा है विम कड़ फीसस दित्ते ठीक है इसने सामराजे संभाला अपने पिता जी के बाद 65 से 25 इसवी तक इसने अपना सामराजे संभाला तो भारत के एक विशाल शेतर पर इसका राज्य था, ठीके, ये शिव जी को मानता था, शेव मत का अनुयाई था ये, शिव जी का भक्त था ये, और इसने कुछ जो मुद्राएं बनाई न, अपने समय में, तो इसने उन मुद्राओं में, त्रिभुज, त्रिशुल धारी, व्यागर चर कारण किया, नंदी, अभी मुख भगवान शिव के आकरती अंकित करवाई, इसने अपने मोहरों पर, अपने सिक्कों पर, इन सबसे पता चलता है कि ये शेव मत का अनुयाई था, शिव जी को मानता था, ठीके, हिंदू धर्म का था, इसने भारत में पहली बार सोने के सिक् फिर हम पढ़ते हैं, बहुत ही important character है, कनिश्क, और इसमें से आपके question आया है, तो आप इसे ध्यान से सुनें, ये भारत के प्रमुक कुषान राजाओं में से माना जाता था, परंपरा के अनुसार, इस समय कश्मीर के कुंडल वन में, कश्मीर के कुंडल वन में आचारे प कश्मीर के राजा कनिश्क के समय हुई है, चोथी बोध संगती, याद रहेगा, पार्श्व की अद्यक्ष्टा में हुई है, ये भी आप ध्यान रखें, आचारे पार्श्व के समय, इसकी प्रतम राजदनी, यानि कनिश्क की प्रतम राजदनी, पेशावर कश्मीर को जीतने के बाद कनिश्क ने काश, गर, यार, कंद और खोतान पर भी विजय प्राप्त करी, तो इसने तीन चीज़ें पूछते हैं, कनिश्क ने कश्मीर के बाद में काश, गर, यार, कंद और खोतान को भी जीत लिया, और अपने नाम पर कश्मीर को जीत कर कनिश्क पूर नगर बसाया था, फिर उसके बाद महा इस्थान बोग्रा में पाई जाने वाली, important line है, महा इस्थान बोग्रा में पाई जाने वाली सोने के मुद्रा पर कनिश्क की एक खड़ी मूर्ती अंकित है तो ये चित्र देख लो आप ये कनिश्क की खड़ी हुई मूर्ती है दिख रही है आपको कनिश्क की खड़ी मूर्ती है ये कहां मिली है तो आप ध्यान रखना बोगरा में एक जगा है महाइस्थान वहाँ ये स प्रतिमा में क्या खास बात है जो मतुरा में मिली है बोगरा में तो कनिश्क की खड़ी मूर्ती मिली लेकिन मतुरा में जो मूर्ती मिली उसकी खास बात यह है कि इस प्रतिमा में घुटने तक चोगा और भारी बूट पहने वे हैं तो यह जो चितर आप देख रहे हैं न यह मत्हूरा का एं। इसने उपर चोगा पहन रखा है और नीचे भारी बूूट पहन रखें ये प्रतीमा मत्हूरा जिले में मिली। एक तांबे के सिक्के पर कनिश्कु को वेदी पर बिठाया वा दिखाया है बली देते दिखाया है ध्यान रहेगा एक तामबे के सिक्के पर कनिश्क को बली देते हुए ये कुशान का लिंज सिक्के देखिया बली देते हुए दिखाया गया है इसको और कनिश्क के दर्बार में कौन-कौन थे यह है आपका एक नंबर का कुशन कि कनिश्क के दर्बार में कौन-कौन लोग थे तो कनिश्क के दर्बार में पार्ष, वसुमित्र, अश्व घोष और बोध विचारक थे और नागारजुन ऐसे महान गणितग्ये, चरक जैसे चिकित्सक यानि डॉक्टर और बोध धर्म की महायान शाखा का भ्यूदय और प्रचार भी कनिश्क के समय हुआ है अब ज्यान रखेंगे कि पार्ष, वसुमित्र, अश्व घोष जैसे बोध विचारक और नागारजुन जैसे प्रख्यात गणितग्ये और चरक जैसे डॉक्टर कनिश्क के दर्बार में थे और इसी के समय बोध धर्म की महायान शाखा का अभ्यूदय और प्रचार कनिश्क क के समय हुआ, उत्तर भारत में कुशान सत्ता जो थी वो लगबग 230 इसवी तक बनी रही, कब तक 230 इसवी तक बनी रही, इस समय रोम से भारत का जो व्यापार था, वो काफी अच्छी स्थती में था, और भारत में आर्थिक समरदी कनिश्क के समय ही आई थी, ठीक है, तो आ आत्मसातिकरण क्या है, वो भी देख लिजिए, आत्मसातिकरण जो है, शक, हून और कुशान ये तीनों विदेशी जातियां थी, इन्होंने शाशन तो किया, लेकिन धीरे धीरे भारती सामराज्य और संस्कृति में ही आत्मसात हो गए, मतलब इन्होंने भारत को अपना भारत की संस्कृति को अपना लिया, और भारत में ही इन्होंने निवास करना शुरू कर दिया, थीक है, तो आपको ध्यान रखना है ये बात, भारतियों की उदार प्रवति के कारण ये जो बरबर रूप था इन्में, लेकिन धीरे धीरे ये जातियां समाज का एक अंग ब भारत की संस्कृति को अपना लिया, कुशान शाषकों में तो वेदिक धर्म, पालन और शेव मत की निष्टा सरु माने रही है, इन्होंने शिव जी को भी माना, तो इन्होंने बोध धर्म का भी प्रचार प्रसार किया, कनिश्क द्वारा की गई बोध सेवा की, बोध धर भारत के महन राजाओं में शामिल हो गए, आप चित्र देखिये, बली लेते हुए भी सिक्कों उपर, बली लेते हुए भी कनिश्क ने जो है, अपने सिक्के बनवाए हैं, और वोध धर्म का प्रचार भी इसने किया है, सिक्कों के जरी आप देख सकते हैं, ये कनिश्क की मूर्ती है, जो मतुरा से मिली है, जिसमें इसने चोगा पिन रखा है, और नीचे जूते पिन रखें भारी, तो इंपोर्टेंट है ये, ठीक ह इसके बाद आपके आते हैं, वो भी आप देख लीजिए, ये पाठ आपका अंतिम जो है, खतम हो चुका है, यहीं पर आपका पाठ समाप्त हो चुका है, और इसके आप मुख्य बिन्दू भी देख लीजिए, महतुपूर्ण बिन्दू देख लीजिए आप, महा भारत, बोध साहित्य और चानके के अर्थशास्त्र से महा भारत बोध और साहित्य और चानके के अर्थशास्त्र से महा जनपदों के बारे में जानकरी प्राप्त होती है। दूसरा पॉइंट चंदरगुप्त मोरे के विशाल सामराज्य में चंदरगुप्त मोरे ने काबुल, हैरात, कंधार, बलूचिस्तान, पंजाब, गंगा, यमुना का मैदान, बंगाल, बिहार, गुजरात, विंधे और कश्मीर के भूबाक सम्मेलित थे इसके विशाल सामरा अधिकांश अभिलेक कोशन है, आपका याद भी करना है, अधिकांश अभिलेक धर्म ब्रामी लिपी में है, जबकि पस्चम उत्तर भारत से जो अभिलेक प्राप्त हुए, वो अराइमिक या खरोष्टी लिपी से प्राप्त हुए, अशो के अभिलेक को पढ़ने वाला प साथ अंग थे जिसमें राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोश, सेना और मित्र ये कोटिले के दर्वार में साथ अंग थे साथ वाहन वर्ग के सभी शाशक हिंदू धर्म के अनुयाई थे उन्होंने वेदिक यग्यों और वेदिक यग्यों वर्णाश्रम विवस्ता को प्रतिष्टित किया तथा यवनों और शकों से भी संगर्ष किया फिर आपका इंपोर्टन लाइन इलाबाद प्रशस्ति के अनुसार समुंद्र गुप्त कभी भी युद्ध नहीं हारा उसके बाद आपको पता है आरे भट वराह मीर ब्रह्मा गुप्त ने गुप्त काल में गणित और जोतिर विज्ञान में बहुत योगदान दिया नववा पॉइंट देखिए गुजर प्रतिहारों की इस्थापना नागभट नामक एक सामंत ने 725 इस्थि में की और राज्जी की इस्थापना इसका जो राज्जी था उसकी इस्थापना गुजरात में हुई बाद में इसी के नाम पर गुजर प्रतिहार नाम पड़ा कला की दिश्टी से बहुत प्रसिद रहे है वो जो नटराज की मूर्ती थी वो कासे की थी तो साथ वाहन गोत्मी पुत्र साथ करनी नासिक लेख में लिखा है कि शकों को नश्ट करने वाला शेहरात वंच का उनमुलक किसे कहा गया है तो शेहरात वंच का उनमुलक किसी और क इसके अभ्यास प्रश्ण अत्ति लगूत रात्मक प्रश्ण आप देख रहे हैं इन सभी प्रश्णों को आप अपने कारे के अनुसर कंप्लीट करें